हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको एक नई तरीके की पैंट के बारे में बता रहा हूं। इस पैंट को बोला जाता है bell bottom pant. इस पैंट की कटिंग कैसे होती है और कैसे नाप लिया जाता है दोस्तों, ये सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ उसका नाप कैसे लेना है, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा इसकी कटिंग कैसे होती है। तो नाप के लिए दोस्तों मैं पैंट बना रहा हूँ अपनी वाइफ का। तो सबसे पहले मैं अपनी वाइफ है जो उसका नाप लेके बताता हूँ कि bell bottom pant का नाप कैसे लिया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले बुलाता हूँ अपनी वाइफ को। तो दोस्तों सबसे पहले नाप लेना है लंबाई का। ये देखिए इनकी जो लंबाई है ये आ रही है 38 इंच। एक्चुअली दोस्तों एंकल पैंट नहीं बनती, bell bottom pant थोड़ी लॉन्ग ही बनती है, तो इसकी लंबाई रख रहा हूँ मैं बिल्कुल, ये देखिए नीचे तक इनकी लंबाई अड़तीस इंच। उसके बाद बात करते हैं कमर की। तो दोस्तों कमर इनकी चौंतीस इंच है यानी कि 34। और अगर हिप्स की बात की जाए तो हिप्स देखिए इनका 36 है। उसके बाद बात करते हैं थाइस की। ये इनके थाइज यहाँ से देखें जाए फिक्स नाप अगर देखें तो तेईस इंच है, लेकिन कपड़ा क्या है स्ट्रेचेबल नहीं है तो इसलिए थोड़ा सा लूज़ करते हैं। ये देखिए ट्वेंटी फोर इनका जो है वो मैं थाइस का नाप ले रहा हूँ। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों घुटने की। ये देखिए सबसे जो मेन नाप होता है वो घुटने का होता है। इस समय जो इनके घुटने का साइज़ है दोस्तों ये चौदह इंच है, लेकिन जब भी आप कभी घुटने का नाप लो तो अपना जो भी आपका कस्टमर हो उसको बोले इस, आपकी जो टांग है उसको इस तरह से फोल्ड करें। फोल्ड करने के बाद दोस्तों इस तरह से ये देखिए बढ़ जाता है, ताकि जब अगर आप फिक्स चौदह इंच से ही कटिंग करोगे तो आपको काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, कस्टमर से उठने बैठने में दिक्कत आएगी। इस तरह से इसका घुटने का नाप लेना, ये हो गया सोलह इंच। अब बात करते हैं इसके बॉटम की। तो बॉटम दोस्तों आप अपनी मर्जी से कस्टमर से पूछ लें कितना रखवाना हो। तो इसका जो बॉटम रख रहा हूँ दोस्तों मैं वो रख रहा हूँ ये देखिए छब्बीस इंच। तो छब्बीस इंच बॉटम इनका ठीक रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से इसका नाप लिया जाता है। तो नाप मैंने ले लिया है। अब मैं आपको बताऊँगा कैसे इसकी हम कटिंग करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इस कपड़े को देखिए, ये जो कपड़ा है इस कपड़े में से हमने बनानी है bell bottom pant. और ये जो कपड़ा है दोस्तों मेरे पास सवा दो मीटर कपड़ा है। इसको फ़िलहाल मैंने इस तरह से बिछा रखा है डबल, या इस समय इस समय कपड़ा डबल है। और इसको इस तरीके से हमने बिछा लेना है। ये देखिए इसको इस तरह से मैंने कर लिया है फोर फोल्ड। और इसको फोल्ड आपको इस तरीके से करना है कि ये जो किनारी वाला हिस्सा है आपको दिखा देता हूँ मैं फ्रेंड्स, किनारे वाले हिस्से को आपने इस तरह से अपनी तरफ फोल्ड करना है। तो दोस्तों इस तरह से अच्छी तरह से कपड़े को आप बिछा लें। किनारे वाले हिस्से हैं जो आपको चारों के चारों हिस्से आपको अपनी तरफ रखने हैं, यानी कि कपड़ा को आपको रखना है फोर फोल्ड में। इसके बाद सबसे पहले आपको एक निशान लगाना है इस तरीके से नीचे। दोस्तों इस निशान का जो मतलब होता है कि ये जो कपड़ा छोटा बड़ा है आपका, ये जो इसको हम कवर कर सकते हैं यानी कटिंग कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे से फोल्ड करने के लिए निशान लगाना है दो इंच पर। एक निशान लगा ले दो इंच पर, दो की जगह आप ढाई भी लगा सकते हो।
ये नीचे अपने निशान लगाना इस तरीके से। अब फ्रेंड्स सबसे पहले जो है नाप लेंगे हम लंबाई का। तो लंबाई है जो वो अड़तीस इंच तैयार है। तो आपको जब भी निशान लगाना है तो इस तरीके से देखें, अड़तीस के जगह आपको निशान लगाना है सैंतीस इंच पर, क्योंकि दोस्तों इसमें ऊपर जो बेल्ट लगती है, बेल्ट से जो है लंबाई हमारी पूरी कवर हो जाती है। सीधा निशान लगा लें इस तरीके से, ऊपर एक इंच सवा इंच की जो है बेल्ट लगेगी, मार्जिन भी जाएगा, तो जो लंबाई तैयार हमारी अड़तीस ही बन जाएगी। इस तरीके से सीधा एक निशान लगा लें लंबाई के लिए। अब बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले आपको एक चीज़ बता देता हूँ मैं, जब भी bell bottom pant की कटिंग होती है इसका जो आधार होता है वो सब कुछ डिपेंड करता है इसकी मोहरी पर, यानी कि इसके बॉटम पर, इसलिए इसे bell bottom pant ही बोला जाता है। और पूरी की पूरी पैंट की जो कटिंग होती है वो मोहरी के अनुसार होती है। तो दोस्तों इसकी जो मोहरी हमने रखनी है, यानी कि जो बॉटम रखना है वो रखना है छब्बीस इंच। तो इस जगह से आप ये देखिए निशान लगाएं छब्बीस पे, यानी कि तेरह दूनी छब्बीस, यहाँ पर निशान लगा लें। और तेरह का जो दोस्तों सेंटर पॉइंट बनेगा, यानी तेरह का आधा बनेगा साढ़े छः, तो साढ़े छः पे निशान लगाएं, यानी कि ये इसका सेंटर पॉइंट है। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया साढ़े छः इंच पर, अब पूरी पैंट में आपको जहाँ तक ये लंबाई है वहाँ तक साढ़े छः इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से। और इस सेंटर को आधार बनाकर ही पूरी की पूरी पैंट की कटिंग करनी है। सबसे पहले ये सेंटर है जो आपका, इसको आप मिलाएं इस तरीके से, ये सारे निशान आपस में मिला लें। अब फ्रेंड्स सारी की सारी जो पैंट है हम इस सेंटर पॉइंट के आधार पे ही इसकी कटिंग करेंगे। करना क्या है आपको, सबसे पहले देखिए दोस्तों बॉटम तो हमने नाप लिया है, वो है इसका 26, तो 26 का आधा होता है 13 इंच। अब बात करते हैं इसके ऊपर से क्रोच एरिया की। क्रोच एरिया का सिंपल सा फार्मूला है, जब भी आपने पैंट की कटिंग करनी है, जो भी हिप्स का साइज होता है, हिप्स है दोस्तों 36 इंच, ये देखिए 36 ले देता हूँ मैं, तो 36 का जो चौथा हिस्सा बनता है वो बनता है 9, यानी नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस। अब आपको इस जगह से ये देखिए दोस्तों एक इंच ऊपर निकालते हुए 9 पे निशान लगाना है, ये देखिए, यानी नौ चौक छत्तीस, और अब इसमें आपको 2 इंच ऐड कर लेना है। तो कुल मिला के जो इसका क्रोच एरिया बन रहा है वो बन रहा है ये देखिए साढ़े दस के करीब, यानी कि जो भी हिप साइज़ होता है, हिप साइज़ में आपको चौथा हिस्सा करने के बाद उसका हिस्सा लेना है 9, ये देखिए ये 9 आपको निशान लगाना है इस तरीके से, और इसके बाद आपको 2 इंच इसमें एक्स्ट्रा ऐड कर लेना है। किसी भी साइज़ के पैंट हो, क्रोच एरिया निकालने का यही एक तरीका है। और सीधा आप इस पर एक निशान लगा दें, यानी कि क्रोच एरिया हमने निकाल लिया है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसके घुटने की। घुटने का जो फार्मूला है, मतलब या फिर घुटना कैसे निकालना है, कितनी दूरी पर घुटने का वो लिया जाता है। इस निशान से लेकर और इस निशान तक। ये देखें दोस्तों, ये दूरी नाप लें कितनी आ रही है आपकी, ये दूरी आ रही है आपकी साढ़े छब्बीस। तो साढ़े छब्बीस का आप हाफ करें कितना बनता है, साढ़े छब्बीस का हाफ बनता है दोस्तों सवा तेरह। ये देखिए, तो यानी कि इन दोनों का जो सेंटर पॉइंट है वो है सवा तेरह। लेकिन आपको करना क्या है, सवा तेरह पे निशान नहीं लगाना, इसमें से दो इंच कम कर लेना है, तो सवा ग्यारह पे निशान लगाना है। इस तरीके से एक सेंटर में निशान लगा दें। तो दोस्तों ये मैंने निशान लगा दिए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस किस हिसाब से इसकी हमने कटिंग करनी है। तो सबसे पहले जो आपको निशान लगाना है, कमर इसका बॉटम का निशान लगा लिया है। घुटना जो रखना है दोस्तों वो रखना है हमने सोलह इंच। तो सोलह का आधा कितना होता है, आठ इंच। तो आठ के लिए दोस्तों ये देखिए चार इंच इधर से और चार इंच इधर से, ये टोटल कितना हो गया, ये हो गया आपका आठ इंच। एक निशान इधर लगा दिया मैंने, एक इधर लगा दिया। और इसके बाद बात करते हैं हम दोस्तों इसके ये थाइस की। तो थाइस का फार्मूला क्या है, कैसे थाइस को निकालना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, जिस तरीके से इस सेंटर पॉइंट से आपने ये देखिए सोलह इंच का नापा है, यानी कि सोलह इंच जो है इसका थाइस वो घुटने का नाप है। तो ये देखिए घुटना है दोस्तों ये सोलह इंच, तो सोलह पे निशान लगा दिया मैंने आठ इंच पे। अब इसी सेंटर पॉइंट से आपको थाइस का नाप निकालना है। थाइस है दोस्तों चौबीस, तो चौबीस का आधा होता है बारह, तो बारह इंच पे आपको निशान लगाना है। वो कैसे लगाना है, इसका सेंटर पॉइंट से ये देखिए छः इंच इधर और छः इंच इधर, ये देखिए इस सेंटर पॉइंट के आधार से ही आपको कटिंग करनी है। अब ये जो मैंने निशान लगाए, इन निशानों को आपस में आपको मिलाना है। वो कैसे मिलाना है, ये देखिए ये शेप पट्टी की मदद से इसको मिलाएं और इस निशान को ऐसे मिलाएं। अब इसी तरीके से ये देखें ये शेप पट्टी हमारी और इस निशान को इधर से मिलाएं, जो हमारा ये निशान लगाया था मैंने थाइस के लिए। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस तरीके से इसका आपको थोड़ा सा लुक दिख रहा होगा। ये हो गई थाइस हमारी चौबीस इंच, घुटना हो गया हमारा सोलह इंच, और ये जो निशान लगाया था मैंने ये लगाया छब्बीस इंच पे। अब ये जो मैंने निशान लगाया था दोस्तों, इस निशान को आपको सीधा लेकर जाना है इस तरीके से। ये देखिए जितना इधर मार्जिन था ये मार्जिन इधर आपको निकाल लेना है। अब इस जगह से आपको नाप लेना है, वो लेना है कमर का। कमर है चौंतीस, तो चौंतीस का आधा होता है सत्रह और सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ। तो साढ़े आठ पे निशान लगाएं। इसमें एक इंच की प्लेट डलती है और एक इंच मार्जिन में चला जाता है। अब ये जो निशान लगाया मैंने दोस्तों, इस निशान को इधर से दो इंच कम करते हुए आपस में मिलाना है इस तरीके से।
और इधर देनी है आपको गोलाई क्रोच एरिया के लिए। और जब भी आपने पैंट की कटिंग करनी है, एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, ये जो है इसको थोड़ा सा नीचे डाउन कर लें इस तरीके से। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस तरीके से जो ये मैंने निशान लगाए हैं, ये निशान है जो ये मैंने काटे हैं, अभी तक बिल्कुल फिक्स जो मेज़रमेंट है वो इसमें है। अभी जब हम इसकी कटिंग करेंगे तो सिर्फ आप देख सकते हो ये चार पल्ले हैं, एक दो तीन चार, लेकिन कटिंग जो हमने करनी है सिर्फ ऊपर वाले दो पल्लों की ही कटिंग करनी है, पीछे वाले पार्ट की कटिंग हम बाद में करेंगे। तो दोस्तों पहले हम कटिंग करते हैं फ्रंट वाले पार्ट की। दोस्तों कटिंग करनी आपको कैसी है देखें, आपको ये वाला जो एरिया है जिस तरफ, यानी कि आपको ये किनारे वाला हिस्सा है, इधर से तो चाहे आप एक साथ काट लें, ये देखें इधर से बिल्कुल सीधा लेकर आए इसको, और इधर से अब दोस्तों सिर्फ ऊपर वाले दो हिस्से आपको उठाने हैं, यानी कि फ्रंट वाले पार्ट, इनकी कटिंग करनी है। और यहाँ तक आने के बाद इसको आपको सीधा लेकर जाना है। तो दोस्तों इस तरीके से अभी जो मैंने कटिंग करी है सिर्फ फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करी है, बैक वाले पार्ट की कटिंग मैंने नहीं करी है, क्योंकि दोस्तों बैक वाले पार्ट को अगर मैं इसके साथ ही काट दूंगा तो ये किसी भी कंडीशन में पहनी नहीं जाएगी, बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी मार्जिन जाता है, इधर भी मार्जिन जाएगा, इधर भी मार्जिन आएगा। तो बैक के लिए क्या करना है आपको, ये जो क्रोच एरिया वाला निशान है इसको सीधा बढ़ाएँ, इधर से सीधा बढ़ाएँ और इधर से सीधा बढ़ाएँ। अब आपको करना क्या है, हर जगह से दो दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, दो इंच इधर से, दो इंच इधर से और दो इंच इधर से। और इन निशानों को दोस्तों आपस में आपको मिला लेना शेप पट्टी की मदद से। और इस कटिंग को करना सीधा। हर जगह से मैंने दो दो इंच बढ़ा लिया है। अब इसी तरीके से आपको जो ये बैक वाला एरिया है इधर से भी आपको, ये देखिए मैं जैसे निशान लगा रहा हूँ, इधर से भी मैंने इसको दो इंच बढ़ा दिया है। दोस्तों ये दो इंच क्यों बढ़ाया जाता है? ये इसलिए बढ़ाया जाता है, अगर आप इधर इसके बिल्कुल बराबर कटिंग कर दोगे तो उससे क्या होता है कि एक तो आपके आसन में खिंचाव आएगा, आसन आपका छोटा हो जाएगा और पीछे का जो साइज़ होता है अक्सर थोड़ा हैवी होता है, तो इसलिए इसको दोस्तों बढ़ाया जाता है। इससे क्या होता है, आसन में खिंचाव भी नहीं आता और पैंट में कई बार जो शिकायत आती है कि पैंट की साइड की सिलाई आगे आती है, उससे इसमें क्या है, इस तरह से फार्मूले से कटिंग करने से पैंट की जो साइड की सिलाई है वो साइड में ही रहेगी, वो आगे की तरफ नहीं आएगी। तो दो इंच आपको इधर से बढ़ा लेना है, हर जगह से आपको दो दो इंच एक्स्ट्रा लेना है और दो इंच आपको इधर से एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए सिंपल सा फार्मूला है। बैक जब भी आप कटिंग करो तो हर जगह से दो दो इंच आप उसको एक्स्ट्रा करो, सिर्फ एक जगह को छोड़कर, वो जगह है ये वाली। यहाँ से आपको बिल्कुल बराबर कटिंग रखनी है और इसको दो इंच में यहाँ पे ला के मिला लेना इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से बिल्कुल बराबर है और इस जगह आपको इस तरह निशान लगा के दो इंच बढ़ाते हुए हर जगह से इसकी कटिंग करें। और इस तरह से कटिंग करने से दोस्तों ये जो है आपकी bell bottom pant आराम से कट जाएगी। और दोस्तों जो हम ये दो दो इंच एक्स्ट्रा लेते हैं, इस तरह दो दो इंच एक्स्ट्रा लेने से क्या होता है, ये एक पैंट का फार्मूला है, चाहे आप पैंट कैसे भी काटो, हर पैंट में आपको पीछे से दो दो इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। और इस तरीके से दोस्तों आसानी से जो है मैंने bell bottom pant की कटिंग कर ली है। मैं आशा करता हूं कि आपको हमारी जो कटिंग है समझ आ गई होगी। बाकी पैंट को बनाना बिल्कुल आसान है, नॉर्मल पैंट की तरह ही इस पैंट की भी स्टिचिंग होगी। अगर आपने पैंट की स्टिचिंग की वीडियो नहीं देखी और आप पैंट सीखना चाहते हो कि पैंट की सिलाई कैसे होती है, तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं लिंक डाल दूंगा। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से bell bottom pant की कटिंग के बारे में बताया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.